नमो नारायण। संक्षिप्त वाल्मीकि रामायण भाग बयालीस। हनुमान द्वारा लंका में शक्ति प्रदर्शन। अशोक वाटिका का विध्वंस। लंका में हनुमान जी ने सीता की बुरी अवस्था देखी। इससे उन्हें रावण पर क्रोध भी था। साथ ही वे शत्रु को अपना पराक्रम दिखाकर उसका मनोबल तोड़ना और उसके पराक्रम का अनुमान भी करना चाहते थे। इसलिए सीता से मिलकर और उन्हें सांत्वना देकर जब वे निकले तब अपने को प्रकट करने का निश्चय किया। इसी निश्चय के अनुपालन के लिए वे अशोक वाटिका प्रमादा वन को उजाड़ने लगे। रक्षक राक्षसियों ने जब रोका तो उन्हें डराकर भगा दिया। किनका दल का विनाश। वाटिका के रक्षकों ने जाकर रावण को ये सूचना दिया। रावण ने सेना की एक विशेष टुकड़ी, जिसका नाम किनका था, को हनुमान जी को पकड़ने के लिए भेजा। हनुमान जी ने उन सभी को मार डाला। समस्त अशोक वाटिका नष्ट हो चुका था। केवल वह स्थान बचा हुआ था जहां सीता जी बैठी हुई थी। किनका दल का अंत हो गया। अब हनुमान जी ने इस लड़ाई को थोड़ा बड़ा करने का सोचा। अतः वहां चले गए जहां राक्षसों की कुलदेवी का मंदिर चैत्य प्रासाद था। उन्होंने उसके रक्षकों को मार डाला और चैत्य के खंभों और द्वारों को तोड़ दिया। इसके बाद वे चैत्य प्रासाद के द्वार पर खड़े हो गए। अक्षय कुमार, जम्बूमाली आदि का वध। ये सूचना सुनकर रावण बहुत क्रुद्ध हुआ। हनुमान लड़ाई करते हुए राम जी का नाम लेते हुए अपना नाम बता रहे थे। रामचंद्र की जय घोष से राक्षसों को उनका परिचय मिल चुका था। रावण ने क्रमशः जम्बूमाली मुख्य सेनापति प्रहस्त का पुत्र, मंत्री के सात पुत्र, अपने पांच सेनापतियों और अपने पुत्र अक्ष कुमार अक्षय कुमार को भेजा। ये सभी वीर और बलवान थे, लेकिन भयंकर लड़ाई के बाद इन सबको उन्होंने सहायकों सहित मार डाला। मेघनाद द्वारा हनुमान जी को नागपाश में बांधना। अब रावण को चिंता हुई। उसकी राजधानी में आकर एक वानर ने इतना उत्पात मचाया और इतने महाबलियों को मार डाला। यह कोई साधारण वानर नहीं हो सकता था। अशोक वाटिका की कुछ राक्षसियों ने उन्हें सीता से बातें करते देख लिया था। अतः उसने अपने पुत्र मेघनाद को भेजा। मेघनाद शक्तिशाली योद्धा होने के साथ साथ कई तरह के मायाओं और दिव्य अस्त्रों का जानकार था। मेघनाद से हनुमान जी का युद्ध हुआ। जब साधारण अस्त्रों से वे नियंत्रण में नहीं आए तो मेघनाद ने उन पर ब्रह्मास्त्र का प्रयोग किया। इसके प्रयोग से नाग की तरह के तीरों से उनका शरीर बंध गया। हनुमान जी को ब्रह्मा जी का वरदान था कि ब्रह्मा जी का कोई भी अस्त्र उन्हें एक मुहूर्त से अधिक बांध कर नहीं रख सकता था। साथ ही ब्रह्मास्त्र के नागपाश का एक और नियम होता है कि यह किसी और पाश के साथ नहीं बंध सकता है। अर्थात अगर कोई व्यक्ति नागपाश से बंधा हो और उसे किसी और चीज से बांध दिया जाए जो नागपाश अप्रभावी हो जाता है।
हनुमान जी को नागपाश में बंधा देखकर मेघनाद बहुत खुश हुआ। उसने रक्षकों से उन्हें रावण के पास ले चलने के लिए आदेश दिया। रक्षक रस्सी वृक्षों के वल्कल से बांधकर उन्हें रावण की सभा में ले चले। वरदान के प्रभाव और दूसरी रस्सी से बांधने के कारण हनुमान जी नागपाश से मुक्त हो चुके थे। इन रस्सियों को तोड़ना उनके लिए कोई कठिन काम नहीं था, लेकिन वे भी रावण से मिलना और नगर, सभाभवन, दुर्ग आदि देखना चाहते थे। इसलिए वे भी बंधे हुए की भांति रक्षकों के साथ चलते रहे। दरबार में जब मेघनाद ने उन्हें रस्सी से बंधे देखा तो वह समझ गया कि रक्षकों की मूर्खता के कारण ये नागपाश से मुक्त हो चुके थे, लेकिन इसका प्रयोग दोबारा नहीं किया जा सकता था, अतः वह चुप रहा। उसे हनुमान से एक मुहूर्त में मुक्त होने के वरदान का पता नहीं था। रावण द्वारा हनुमान जी का पूंछ जलाने का आदेश। रावण के दरबार में उसके सेनापति प्रहस्त के पूछने पर हनुमान ने अपना परिचय राम के दूत के रूप में दिया। उन्होंने राम के प्रभाव का वर्णन करते हुए रावण से सीता को लौटा देने के लिए समझाया। हनुमान के निर्भीक बातों से क्रोधित होकर रावण ने उसे मारने के लिए कहा, लेकिन विभीषण ने दूत के वध को अन्याय संगत बताकर कोई अन्य दंड देने का प्रस्ताव रखा। इस मानते हुए रावण ने उनके पूंछ को जलाने का आदेश दे दिया। राक्षसों ने हनुमान जी की पूंछ में कपड़ा बांधकर उस पर तेल डाल दिया और फिर आग लगा दी, लेकिन इस अग्नि से हनुमान जी को कोई जलन नहीं हुई। अग्नि उनके पिता वायु के मित्र थे, इसलिए वे हनुमान जी के लिए शीतल बने रहे। वायु भी शीतलता के साथ बहने लगे। इधर सीता जी भी रक्षकों से उनके पूंछ को जलाए जाने के विषय में सुनकर उनके लिए प्रार्थना कर रही थी। राक्षस हनुमान जी की पूंछ में आग लगाकर उन्हें नगर में घुमाने लगे। उन्हें किसी तरह की पीड़ा तो हो नहीं रही थी। उन्हें दिन के रोशनी में नगर और किला भी देखना था। सीता को सांत्वना देने और शत्रुओं को अपना बल दिखाने का कार्य भी हो चुका था, इसलिए हनुमान जी बिल्कुल शांत होकर नगर घूम रहे थे। उन्होंने जानबूझकर अपना बंधन नहीं खोला। lanka dahan. जब लंकापुरी का पूरा निरीक्षण हो गया तब हनुमान जी ने शत्रुओं को थोड़ा सताने का विचार किया। अचानक से कूदकर वे किले की दीवार पर चढ़ गए। उन्होंने अपने बंधन तोड़ लिए और अपनी पूंछ के आग से लंका के भवनों में आग लगाने लगे। वे जलती पूंछ के साथ एक भवन से कूदकर दूसरे पर चले जाते और आग लगा देते। उस समय उनके पिता वायुदेव लंका में तीव्र गति से बह ही रहे थे। शीघ्र ही समस्त नगर बहुत तेजी से जलने लगा। जलने वालों में रावण और मेघनाद का घर भी था, लेकिन विभीषण का घर बच गया। समस्त नगर में हाहाकार मच गया। हनुमान जी ने नगर में आग लगाकर समुद्र में जाकर अपने पूंछ की आग बुझा ली।
राम जी ने हनुमान से नगर जलाने के लिए आदेश नहीं दिया था, लेकिन त्रिजटा ने स्वप्न देखा कि एक वानर लंका जला रहा था। जब वो ये स्वप्न सीता को सुना रही थी, तब हनुमान जी ने भी यह सुना। तब तक उनका ऐसा कोई विचार नहीं था, लेकिन रावण ने उनकी पूंछ में आग लगाकर स्वयं उन्हें यह अवसर दे दिया। हनुमान जी को भी समझ में आ गया कि जो कुछ हो रहा था वह राम के इच्छा से ही हो रहा था। नगर जब जलने लगा तब हनुमान जी को सीता जी की भी चिंता हुई, पर उन्हें यह विश्वास था कि सीता स्वयं इतनी तेजुती है कि अग्नि उन्हें जला नहीं सकती। लंका में अपना कार्य समाप्त कर वापस जाने से पहले हनुमान फिर सीता से मिलने गए। उन्हें सांत्वना देकर और उनका आशीर्वाद लेकर वे वापसी के लिए चले। सीता से मिलकर वे अरिष्टागिरी पर्वत पर जा चढ़े। यहाँ से उन्होंने समुद्र के उत्तर तट पर, जहाँ अंगद, जाम्बवान आदि मित्र उनकी प्रतीक्षा कर रहे थे, के लिए छलांग लगा लिया। उनके वेग से महेंद्र पर्वत की तरह अरिष्टागिरी भी कुछ नीचे धंस गया। हनुमान का अपने दल से पास वापस आना। समुद्र के उत्तर तट पर अपने मित्रों से मिलकर हनुमान जी ने अपनी लंका यात्रा का सारा वृतांत सुनाया। सीता मिलने का शुभ समाचार सुनकर वे सब आनंद और उत्साह से भर गए। पर जब हनुमान जी ने उनसे सीता की बुरी अवस्था के विषय में बताया तो वे सब इतने उत्तेजित हो गए कि अंगद तो उसी समय लंका पर आक्रमण कर उनको ले आने के लिए उद्यत हो गए। लेकिन जाम्बवान जी ने उन्हें समझाकर शांत किया। अब सब उछलते कूदते हुए प्रवर्षण पर्वत, जहां राम उस समय रुके हुए थे, के लिए चले। वे जल्दी जल्दी राम को ये समाचार बताकर सीता को मुक्त कराना चाहते थे। वहां पहुंचते समय उन सबको भूख लगी थी, अतः सुग्रीव के विशेष प्रिय उपवन मधुवन में वे सब चले गए। अति उत्साह से भरे हुए सारे वानर और रीछ ने वहां के फल खाए, मधु पिया और रोकने वाले रक्षकों को मार भगाया। मधुवन के रक्षकों ने जब युवराज अंगद आदि द्वारा मधुवन को उजाड़ने के संबंध में किष्किंधा जाकर सुग्रीव से शिकायत की, तब सुग्रीव को अनुमान हो गया कि वे सब शुभ समाचार लेकर आए हैं। उन्होंने सबको जल्दी से सबको बुलाया और प्रवर्षण पर्वत पर जाकर राम जी को भी यह समाचार सुनाया। हनुमान द्वारा राम को सीता का संदेश सुनाना। सभी वानरों ने सीता से मिलने का समाचार राम, लक्ष्मण, सुग्रीव आदि से बताया। फिर हनुमान ने सारा वृतांत राम जी को विस्तार से बताया। उन्होंने सीता जी का संदेश और उनका दिया चूड़ामणि भी राम को दिया। राम भावुक होकर रोने लगे। फिर हनुमान की प्रशंसा कर उन्हें गले से लगा लिया।